नमस्कार दोस्तों, IRFC यानि कि Indian Railway Finance Corporation का IPO बहुत जल्दी आप लोगों को देखने को मिलने वाला है, क्योंकि SEBI ने इसको अब अप्रूब कर दिया है, ये IPO की डेट अभी तो नहीं आई है, लेकिन ये IPO बहुत जल्दी आप लोगों के सामने आने वाला है, 2-3 महीनों के अंद तो चलिए इस IPO के बारे में हम लोग जानते हैं, क्या इस IPO में मैं investment करूँगा, क्या आप लोगों को investment करना चाहिए, और क्यो investment करना चाहिए, ठीक है, वीडियो काफे important है, अगर आप लोगों को IPO खरीबने में problem हो रही है, कि किस तरह से IPO बाई बगरा करते हैं, तो आप इस company के बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं, Indian Railway के गर हम बात करते हैं, तो इंडिया में एक ऐसी संस्था है दोस्तों, एक ऐसी organization है, जो की हमेसा profit में रहती है, ठीक है, इसको किसी और के budget की जरूरत नहीं होती है, इसकी सारी जोगी companies इसे relate करती है, वो सारी companies profit में होती ह है, ठीक है, यह basically काम क्या करती है दोस्तों, यह IRFC काम करती है, Indian Railway को money provide करती है, ठीक है, एक तरह से financial support देती है, Indian Railway को, capital market का investment ले करके, अलग-अलग तरीके से, किसी loan ले करके, जिस भी तरह से जरूरत पड़ती है, Indian Railway को, वो उसको finance provide करती है, जैसे कि Indian Railway में कुछ भोगी जो को add करना है, railway line बिछानी है, तो यह सारे काम जो आते हैं, यह सब कुछ Indian Railway Finance Corporation के तरफ से finance इकठा हो करके आते हैं, तो वही सारे काम यह उनके पैसों से होता है, इनकी कुछ revenue growth है, कुछ company के, you know, capital market में क्या इस्थिपी है, इनकी क्या valuation है market में, इसको आम लोग देखते है किस हिसाब से बढ़ी है, तो अगर आप लोग दोस्तों इसके revenue growth को देखेंगे, पिछले 5 सालों का, जो की 2013 से 17 का है, तो 2013 में 5551 यानि की 5551 करोड रूपीज तक का इनका revenue रहा है, यह ठीक है, फिर इनका 2017 में 9047 करोड, almost दोस्तों अगर आप देखेंगे, तो 90% का growth पिछले आने वाले 4 सालों में इसने gain किया है, यह revenue growth है, इसका 13% के CAGR growth से यह आगे बढ़ा हुआ है, अगर इसके पूरी profitability को देखेंगे, profit after tax यानि की tax देने के बाद, जो इसकी growth हुई है, इसके revenue में, इसके let profit में, वो 16% की रही है, 2013 में जैसा कि आप लोग देखेंगे, 521 करोड इस तक की रही है, 2017 में 933, almost ये भी आप लोगों का 90% से ज्यादा का growth है, ठीक है, इनके केवल net profit की, जो company का पूरा profit होता है, ठीक है, सारे taxes बगरा देने के बाद, अगर आप लोग company की valuation को देखेंगे, तो 17% के CAGR growth से इसकी valuation बढ़ी हुई है, यहाँ पे देख सकते हैं, आ 2017 में 12,009 करोर रूपीज, almost आप लोगों का ये double है, यानि कि almost 95% का growth इन 5 सालों में देखने को मिला है, ये 2017 तक का data है, ठीक है, financial year ended, March 31st, तो आप लोगों कमपनी देखने के पता चल रहा होगा, कि company की profitability काफी अच्छी है, as like IRCTC, IRCTC क्या करती है, कि वो आप लोगों को facilities प होती है, आप लोगों की क्या खालना है, क्या पीना है, ये सारा कुछ आप लोगों को IRCTC provide करती है, IRFC उसका पिसला basement है, यानि कि वो उसको financial support पहुचाती है, IRCTC को, ठीक है, ये दोनों ही अलग-अलग companies है, लेकिन दोनों ही काफी profitable companies है, तो जैसा कि दोस्तों मैंने आप लो होती है, ठीक है, तो ये investment के लिए काफी अच्छे IPOs होते हैं, और company भी काफी अच्छी है, profitable company है, ये भी एक काफी अच्छा IPO होन होना है, company की valuation भी काफी अच्छी है, तो मैं तो इस IPO के लिए जाने वाला हूँ, जब भी IPO आएगा, उसकी मैं आप लोगों को update दोंगा, बाक से और जानकारी ले सकते हैं, अगर आप लोगों ने इससे पहले IPO में कभी investment नहीं किया है, बाकि आप लोगों की जो भी राय हो, नेचे comment करके बताईए, जो भी question हो वो पोच सकते हैं, वीडियो अच्छी लगी हो, तो दूसरों के साथ share करके उनको भी बताएं, इसके बार का दिन सुभर, जाहिन